नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट निया स्लैप समचार से शुशान सिंग राजपूत केस में आ रही है अब तक कि शोकिंग न्यूज CBI को शक है कि शुशान सिंग राजपूत को पहले मारा गया है फिर उन्हें फंदे पर लटकाया गया था चलिए आपको बताते हैं क्या है ये पूरी खबर लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारी चैनल स्लैप समचार को सब्सक्राइब नहीं किया है ते जरूर सब्सक्राइब करें ताकि शुशान सिंग राजपूत केस की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे CBI को ऐसा शक हो रहा है कि शुशान सिंग राजपूत को पहले मारा गया है फिर उसके बाद उन्हें फंदे पर लटकाया गया है CBI की टीम ने जब शुशान सिंग राजपूत के घर में सीन क्रेट किया तब उन्हें ऐसा शक पैदा हुआ कि शुशान को पहले मारा गया है और फिर लटकाया गया है एक बात आपको बता दे जो शुशान के परिवार के वकील है विकास सिंग उनका भी यही कहना था कि शुशान को पहले मारा गया है और फिर लटकाया गया है यही कारण है कि CBI की टीम बार बार सुशान्त के घर जा रही है क्योंकि उन्हें अब शक हो गया है और बार बार सीन क्रेट भी कर रही है एक बात आपको याद दुला दे शुशान्त की जो पडोसी है उनके एक वीडियो शुशल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रही थी जिसमें वो न्यूज में ये कहती नजर आई कि सुशान्त के घर की लाइटे उस दिन रात साड़े दस बज़े बंद हो चुकी थी काफ एक किच्चन के लाइट आउन थी इसके लावा जब सीबिया की टीम ने शुशान सिंग राजपूत के घर जाकर सीन क्रेट किया तो उने कुछ ऐसे सबूत मिले है जिन से उनके मनमेशक पैदा हो रहा है कि शुशान को पहले मारा गया है और फिर लटकाया गया है क्यो देव लगातार उनसे पूस्ताच कर रही है आपको बता दे शुशान सिंग राजपूत केस में रोज नए सवाल उटते हैं और ये भी बहुत बड़ा सवाल है कि शुशान सिंग राजपूत को मारा गया था या फिर उन्होंने खुश सूसाइड किया था अब देखना ये ह कि ये केस और कितने आगे तक पूस्ता है हमें पूरा विश्वास है कि सी बे आई टीम जुशान सिंग राजपूत केस की सच्चाइब जनता के सामने जरूर लाएगी